So, Hey Welcome, viewers, स्वागत है आपका इस नए वीडियो में इस वीडियो में हम बात करने वाले मेरे भी फार्मसी के मिस्टेक्स के बारे में मैंने भी फार्मसी में ऐसी कौन सी मिस्टेक्स की जो आपको as a fresher बिल्कुल भी नहीं करनी चाहिए तो उसके बारे में होने वाले इस वीडियो से विडाउट इनी फुर्दर ही ले लेट्स सार्ट दे वीडियो तो अब हम बात करते हैं मेरी भी फार्मसी के फर्स्ट मिस्टेक्स के बारे में तो as a fresher जब मैंने भी फार्मसी में एड्मिशन लिया तो आपको first year में यह ध्यान में रखना है कि आपको consecutively बहुत सारे exams देने होंगे और उस consecutively exams देने के वाज़े से आपको सिर्फ अपने marks पर और आपकी passing पर आपको focus करना है आपको कोई भी ज्यादा उस topic में deep जाने की बिल्कुल भी जरुरूरत नहीं है जितने आपको marks उस topics related है सिर्फ आपको उसी topics के लिए study करना है और सिर्फ अपने passing पर focus करना है तो मेरे साथ हुआ यह कि मुझे बिल्कुल भी पता नहीं था कि मेरे जल्दी exams आने वाले हाला कि first year में हमारा pattern ऐसा होता है कि आपको first year में आपके दो semester exams युनिवर्स्टी तुरू कंड़क्ट की जाते हैं और उस particular semester में भी आपको दो sessional exams आपके internal marks से लिए college रू कंड़क्ट की जाते हैं तो इतने सारे exams आपको स्रिफ first year में देने हैं तो इसके वज़े से मैंने कहा कि आपको स्रिफ अपने marks पर focus करना चाहिए ना कि उस subject के deep knowledge पर अब हम बात करते हैं मेरी सेकंड मिस्टेक के बारे में तो मेरी सेकंड मिस्टेक यह थी स्रिफ एक ही reference book पर depend करना हाला कि हमें 12 तक स्रिफ एक ही ऐसी ideal book होती थी जिससे हम पढ़ते थे और उसी से हम एक पूरे एक्जाम्स देते थे लेकिन graduation में यह बिल्कुल भी apply नहीं करता है क्योंकि graduation में क्या होता है कि आपको सब्जेक्ट की deep knowledge होना बहुत ही ज़्यादा जरूर है तो इसके विए से आपको vast variety of books refer करनी चाहिए और उससे आपको बहुत सी ज़्यादा wide aspect मिलेगा एक particular subject को समझने के लिए तो यह गलती आपको विल्कुल भी नहीं करनी चाहिए आपको बहुत सारी books है बहुत different different ऐसी publication के books आपको refer करने चाहिए तभी आपको उस particular subject की deep knowledge होने में मदत होगी तो अगर मैं बात करूँ अपनी third mistake के बारे में तो वो यह है कि किसी भ student पर ही नहीं बर्कि teachers को भी बहुत जादा pressure होता है teachers को वह वास्त जो syllabus है वह जल्दी से जल्दी cover करना होता है और student को भी बहुत सारे exams की preparation करनी होती है तो हमारे लिए हर कोई teacher notes नहीं provide कर पाता तो वह चीज़ हमें समझनी चाहिए और हमें अपने notes कुदी prepare करने चाहिए औ और अगर आपके पास notes नहीं है तो हर कोई teacher आपको notes provide नहीं करेगा ये बात आपको ध्यान में रखना जरूरी है क्योंकि teacher जब पढ़ा रहा है तभी आपको उस particular topic के notes निकाल के रखने है और उसका आप एक book prepare कर सकते हैं ये गलती मैंने भी की थी कि मैंने बिल्कुल भी notes के पर ध्यान नहीं दिए ये गलती आपको फिल्मे बिल्कुल भी नहीं करनी जाहिए तो ये थी मेरे बी फार्मसी के कुछ mistakes जो आपको as a fresher बिल्कुल भी नहीं करनी जाहिए तो बस आज की वीडियो के लिए बस इतना ही फिर मलता हूँ मैं आपको एक नए वीडियो में एक